एक साहुकार के एक बेटा बहु थे। बेटा अव साहुकार दोनों ही कुछ भी कमाते नहीं थे। बड़े बूढों का धन था उससे काम चलाते थे। जब भी बहु बाहर कचरा डालने जाती तो पडोसन उससे पूछती बहु आज क्या खाना खाकर आई है। तब वह कहती व गरम गरम खाना परोस्ती है। तब भी यह पडोसी से कहती है कि वही ठंडी बासी रोटी खाकर आई हूँ। तब उसकी मा बोली। बेटे मैं तो चारो थालियां बराबर गरम गरम खाने की परोस्ती हूँ। यदि तुझे मुझे पर विश्वास नहीं हो तो अपनी आखो और गरम खाना खाना खाकर गई थी और तुने परोस्ती हूँ खाकर गई थी और तुने परोस्ती हूँ। तब उसकी विद्वान पत्नी ने कहा कि यह ना तो आपकी कमाई हुई रोटी है ना आपके पिता जी की। यदि इस तरह से बैठे बैठे धन को खर्च किया जाएगा तो कुएं के पानी की तरह एक दिन पूरा समाप्त हो जाएगा। तब उसका पति विदेश कमाने के लि युग में कौन मानेगा, कौन पूजेगा। चौत माता लड़के के सपने में जाकर बोली कि तू घर चला जा, तेरी पत्नी तुझे बहुत याद करती है। तब वह बोला कि मैं कैसे चला जाऊं, मेरे यहां बहुत बड़ा कारोबार फैला हुआ है। तब चौत माता बोली कि सुबह एक दीपक जला कर चौत माता का नाम लेकर बैठ जाना। देने वाले रूपए दे जाएगे और लेने वाले ले जाएगे। उसने सुबह उठकर वैसा ही किया और उसका सारा कारोबार एक दिन में ही सिमट गया। जब वह घर जाने के लिए रवाना हुआ तो रास्ते में उसे एक सांप आग के पास जाता हुआ मिला। लड़के ने सोचा सांप जल जाएगा तो उसने सांप को भगाने के लिए सिसकारी भरी। लेकिन तभी नागराज बोले कि हे पापी दुष्टी मैं तो सांप योनी से मुक्त हो रहा था लेकिन तुने मुझे सिसकार दिया इसी लिए मैं अब तुझको डसूंगा तब वह लड़का बोला हे नागराज तुम मुझे अवश्य खा लेना मैं आपको वचन देता हूँ मैं बारह वर्ष बाद अपने घर मिलने जा रहा हूँ कल रात आप अवश्य आ जाना जब पती घर आ दिये चौथी पर इत्र छेड़क दिया पांचवी पर मिठाई रख दी इस तरह उसने सातों सीड़ियों पर कुछ ना कुछ रख दिया और दर्वाजा खुला छोड़कर पलंग पर अपनी छोटी लड़का कर सो गई साप आया सबसे पहले उसने दूद पिया तो बोला साहुकार के बेटे तूने सुख तो बहुत दिये है पर वचन का बंधा हूँ इसलिए तुझे डसूंगा अवश्य है सातों सीड़ियों पर उसने ऐसा ही कहा जैसे ही वो उसको डसने लगा चोथ माता और बिंदा एक अजी धाल ववतलवार बन गए और उस साप के चार ठुकड़े कर दिये पूँच का एक ठुकड़ा लड़की की जूती में जाकर गिरा साप ने सोचा कि जब ये जूता पहनेगा तब इसको डस लूँगा तभी वहां बहुत सी चिटियां आ गई उन्होंने कहा यह स्त्री हमें रोज शक्कर वा आटा खिलाती भी इसलिए इसकी रक्षा करनी चाहिए चिटियों ने उस पर हमला कर दिया और उसकी पूँच को पोली कर दी जैसे ही सुबह हुई वहां खून ही खून हो रहा था मा ने सोचा मेरे बेटे बहु को किसी ने मार दिया है इसलिए वह चिलाने लगी तभी बेटा बोला कि मा खुशियां मनाओ आज हमारा बैरी दुश्मन मर गया है और पूचने लगा कि मेरे पीछे से मेरी दीर्ग आयू के लिए कोई उपाय किया था क्या तब मा बोली मैंने तो कुछ भी नहीं किया पतनी से पूचने पर बोली कि बारह महिने की चौथ माता का वरत करती थी इसलिए चौथ माता वव विंदायक जी ने हमारी सहायता की है तब सास बोली ये जूट बोलती है रोज मैं इसे चार बार रोटी देती थी तो फिर इसने चौथ का वरत कैसे किया तब बहन बोली एक बार गाय को खिलाती एक महतरानी को देती एक जमीन में गाड़ देती शाम का खाना मैं चंद्रमा को अरग देकर खाती यदि विश्वास नहीं है तो पूछ लो तब गाय माता से पूछा तो वह हसने लगी और पलाश के फूल उसके मुह से गिरने लगे जमीन में खोद कर देखा तो रोटीयों की जगह सोने की चकर थे महतरानी से पूछा तो उसने भी हाँ भर दी हे चौथ माता उसके पती की रक्षा हुई वैसी हम सबकी करना और सबकी मनो कामना पूरुन करना बोलो चौथ माता माता की जय